हेलो एवरीवन, आज फिर हम अपनी सिक्स क्लास इंग्लिश वर्कबुक के अंदर हमारी यूनिट फर्स्ट की सेकंड पार्ट आज इस वीडियो में देखते हैं। यूनिट फर्स्ट हमारे who did Patrick homework की फर्स्ट पार्ट हमने पिछली वीडियो में देखा। आज इस वीडियो में हम इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं। दिया है इसमें put the words in the right order to make meaningful sentences. Also put appropriate punctuation marks and use capital letter wherever necessary. The first one is done as example. यानी जो ये वर्ड दिए गए हैं और इनको करेक्ट ऑर्डर में हमें इनको सही क्रम में लिखना है और एक अर्थपूर्ण वाक्य हमें जो बनाना है, जहाँ पंक्चुएशन मार्क की नीड हो वहाँ हमें लिखना है और कैपिटल लेटर जहाँ आता है वो उस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। ये शब्द आगे पीछे दिए गए हैं। एग्जाम्पल पहला दिए गए हैं homework, never, did, Patrick word दिए गए हैं। हमें इनको सही क्रम में लिख करके और एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। पहले कौन सा वर्ड आएगा इस तरह से, तो पैट्रिक पहले आएगा। पैट्रिक किसी का नाम है तो कैपिटल लेटर में आता है नाम, पी बड़ा करेंगे, Patrick never did homework, Patrick ने कभी काम नहीं किया। इस प्रकार से हमें ये जो सेंटेंसेस नीचे दिए गए हैं इनको हमें इसी प्रकार से ही हम इनको जो है हल करेंगे। आप सेंटेंसेस को ध्यानपूर्वक देखें और समझें। Field farmers are in the word आगे पीछे दिए गए हैं, इनको सही अल्फा सही क्रम में लिख करके और एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। तो farmers are in the field, farmers are in the field, किसान जो है वो खेतों में है। नेक्स्ट है water not we waste should, तो वी सब्जेक्ट हो जाएगा हमारा, वी डब्ल्यू बड़ा आ जाएगा, we should not waste water, हमें पानी खराब नहीं करना चाहिए। तीसरा सेंटेंस इसमें दिया हुआ है, वर्ड दिए हैं क्लीन योर कीप स्कूल, तो कीप से स्टार्ट करेंगे, कीप का के बड़ा आ जाएगा, keep your school clean, keep your school clean. इस प्रकार से हम जो है सेंटेंस को लिखेंगे। फोर्थ सेंटेंस देखते हैं, Friends our animals are, तो सबसे पहले एनिमल आ जाएगा, एनिमल्स आर our friends. इस प्रकार से ये हमारा सेंटेंस जो है कंप्लीट हुआ है, animals are our friends. Fifth sentence देखते हैं, होमवर्क डू वी रेगुलरली। तो पहले सब्जेक्ट हमारा वी आ जाएगा, वी डू होमवर्क रेगुलरली। इस प्रकार से ये वाक्य हमारा जो है अर्थपूर्ण वाक्य बना है और शब्दों को सही क्रम में लिख करके हमने अर्थपूर्ण एक वाक्य बना दिया है। आगे देखते हैं, park children playing the are in the. तो स्टार्ट करेंगे, the children are playing in the park. इस प्रकार से ये हमारा जो ये सेंटेंस पूरा हो जाएगा। नेक्स्ट आगे है, take with water bath fresh, take with I. तो सबसे पहले इसमें आई आ जाएगा, I take bath with fresh water. इस प्रकार से हम जो है अपना ये बनाएंगे वाक्य अर्थपूर्ण। नेक्स्ट है God I to daily prayer, I pray to God daily. इस प्रकार से हमारा हो जाएगा I pray to God daily. इस प्रकार से अर्थपूर्ण हमारा वाक्य हो जाएगा। आगे दिया है after reading the poem, poem को आपने पढ़ना है जो यहाँ दी गई है। Write the correct action word, सही एक्शन वर्ड हमें जो है लिखने हैं। इन द पिक्चर, पिक्चर के अंदर choose the words from the given block. ये ब्लॉक के अंदर जो वर्ड दिए गए हैं और पिक्चर को देख करके हमें और पिक्चर के अकॉर्डिंग उनके नीचे जो है हमें इन वर्डों को लिखना है। सबसे पहले हमें जो है पोइम को थोड़ा सा रीड कर लेंगे, पोइम दी हुई है उसको रीड करते हैं। Hop a little hop a little, इस तरह से हमारी जो पोइम है वन टू थ्री, यानी एक पैर से उछलना कूदना है, one two three. Jump a little jump a little, four five six, run a little skip a little, run दौड़ना, स्किप रस्सी कूदना, सेवन एट नाइन, बेंड झुकना, बेंड ए लिटल, स्ट्रेच ए लिटिल थोड़ा सा खिंचाव करना है बॉडी को। टेन एट लास्ट और आखिर में यौन जमाई लेना a little sleep a little in your coat इस प्रकार से हमें पोएम पढ़नी है और फिर जो पोएम पढ़ने के बाद हमें जो ऊपर वर्ड दिए गए हैं, इनको पिक्चर के अकॉर्डिंग पिक्चर हमें रीड करनी है और फिर जो हमें उनके नीचे लिखना है। ये जैसे होप यानी उछल कूद कर रहा है तो होप इसके अंदर जो है हमारा जो है, हम यहाँ होप वर्ड जो है बुक्स में जो दिया गया हमारा वर्ड जो होप है, इस होप को हम जो है यहाँ लिख देंगे होप। दूसरी पिक्चर जैसे ये रन दौड़ दौड़ करता हुआ रन कर रहा है तो ये वर्ड जो है हम यहाँ रन में लिखेंगे। और ये रस्सी कूद रहा है, स्किप यानी रस्सी कूद रहा है तो स्किप वर्ड हमारा जो है हम यहाँ पर स्किप जो वर्ड जो है लिख देंगे। आगे ये बैंड झुका हुआ है तो यहाँ हम जो है टेबल से बैंड वर्ड लिख देंगे। और ये जो बॉडी को स्ट्रेच खिंचाव कर रहा है तो इसको जो हम यहाँ लिख देंगे स्ट्रेच कर रहा है। और आगे जो ये जंप कर रहा है तो जंप टेबल से उठाएँगे और यहाँ वर्ड लिखेंगे जंप, या ये जमाई कर रहा है। इस प्रकार से हम यहाँ पर लिखेंगे। आगे इसमें दिया है कंप्लीट द पैराग्राफ कंप्लीट करना है। माई क्लासरूम के ऊपर हमें जो पैराग्राफ कंप्लीट करेंगे। You may take the help of the following question और हमें इन क्वेश्चनों की मदद से लिखना है कि in which class do you study आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? हम सिक्स में पढ़ते हैं। तो what things do you see in your classroom हम क्लासरूम में क्या क्या देखते हैं? क्लासरूम में हम देखते हैं फ़ैन है, डोर है, विंडो है, इस प्रकार से हम जो ब्लैक बोर्ड है वो सारी चीज़ें देखते हैं। How many fan and tube lights do you have in your classroom आपके क्लासरूम में कितने ट्यूबलाइट हैं? मान लीजिए हमारे क्लास में थ्री फ़ैन हैं, है ना, टू ट्यूबलाइट्स हैं, वो हम लिखेंगे आगे। How many benches are there कितने आपकी क्लास में बेंच है? ट्वेंटी फाइव है बेंच है तो ट्वेंटी फाइव लिख देंगे। How many students are there आपकी क्लास में कुल टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं? जैसे फिफ्टी है तो फिफ्टी लिख देंगे। What do you like your about classroom के बारे में आपको सबसे अच्छा क्या लगा कि क्योंकि हमें यहाँ एक प्रॉपर जो है माहौल मिलता है पढ़ने के लिए। तो नीचे इस पैराग्राफ को हम जो है क्लासरूम के पैराग्राफ को जो अच्छे ढंग से कंप्लीट करेंगे। माई क्लासरूम के ऊपर है। I study in six class यहाँ फिलअप कर देंगे। देर आर फैंस, फ़ैन भी हैं, ट्यूबलाइट्स भी हैं, ब्लैक बोर्ड भी हैं हमारी कक्षा के अंदर। In my classroom there are three fans, तीन फ़ैन हैं तो तीन थ्री फ़ैन लिख देंगे। एंड टू ट्यूबलाइट्स, दो ट्यूबलाइट्स भी हैं वो लिखेंगे। In my classroom there are twenty five benches, twenty five and पच्चीस बेंचेज हैं एंड फिफ्टी स्टूडेंट्स लिख देंगे यहाँ fifty students. I like my classroom because मैं मेरी क्लासरूम को लाइक करता हूँ क्योंकि it is a place of learning, क्योंकि सीखने का एक सबसे उत्तम स्थान है। And there are two two doors, दरवाजे दो हैं तो दो लिखेंगे, two doors, three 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 लिख देंगे। There are four windows, windows जितनी हैं, फोर है तो फोर लिखेंगे, फाइव सिक्स जो भी है तो फोर विंडो लिख देंगे। देर आर थ्री वेंटिलेटर, आपके रोशनदान की संख्या जो है थ्री है तो थ्री लिखेंगे, फोर है तो फोर लिखेंगे, वेंटिलेटर इन माई क्लासरूम। इस प्रकार से हम ये माई क्लासरूम पर जो है अपना पैराग्राफ जो अच्छे ढंग से कंप्लीट कर देंगे। नेक्स्ट आगे दिया है स्टडी स्किल के अंदर arrange the name the following districts of Haryana के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स के नाम दिए गए हैं। इन अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में हमें जो इनको लिखना है, यहाँ इस बॉक्स के अंदर लिखेंगे। जैसे पहले गुरुग्राम, सिरसा, अम्बाला, भिवानी, रोहतक, पानीपत, फरीदाबाद, हिसार, कुरुक्षेत्र, मेवात, इस प्रकार से दिए गए हैं। तो लेकिन हमें अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में लिखना है। सबसे पहले अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में किस प्रकार से लिखेंगे कि यहाँ देखिए अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर समझाया गया है कि पहले ए बी सी डी इस प्रकार से ये अल्फ़ाबेट जेड से ए से जेड तक जो है हमारा क्रम है, इस प्रकार से हम इनको लिखेंगे। तो पहले इसमें आ, सबसे पहले हमारा ए से शुरू होने वाला जो है वो अम्बाला है, तो अम्बाला लिखेंगे। एक नंबर पे अम्बाला हमने यहाँ लिख दिया है, अम्बाला है। ए के बाद बी भिवानी है, दो नंबर पे भिवानी हमने यहाँ लिख दिया है। सी नहीं है, डी नहीं है, E F, F A Faridabad है, तीन पे लिख देंगे फरीदाबाद, चार पे गुरुग्राम लिख देंगे। इस प्रकार से हम लिखते जाएंगे, चार पे गुरुग्राम है। जी एच, एच के बाद जो है हिसार है, तो ये पाँच नंबर पे हिसार हो जाएगा, हम यहाँ हिसार लिख देंगे। और एच आई जे के, के यानी कुरुक्षेत्र, तो छः पर लिखेंगे। और के एल एम, एम फिर मेवात है तो सात नंबर पे यहाँ मेवात लिख देंगे। एम एन नहीं है, ओ नहीं है, पी पानीपत, पानीपत ये देखो पानीपत यहाँ है तो आठ नंबर पे पानीपत लिखेंगे और इस प्रकार से ये लिखेंगे। नौ नंबर पर जो हमारा जो है रोहतक, तो और लास्ट में एस बचता है, तो ये हमारा जो दस नंबर पे है सिरसा, ये हम इस प्रकार से कंप्लीट करेंगे। तो बच्चों इस प्रकार से हम जो ने ये वर्कबुक को हल किया, आप भी इसे अपने वर्कबुक में हल करिए। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे ढंग से समझ में आ गई होगी। इसे बार बार देखें और इस इसे आप भी अपनी नोटबुक में अवश्य करें। वीडियो आपने देखी, अगर आपको अच्छी लगी तो आप इसे अपने दोस्तों को भी शेयर अवश्य करें। और पिछली वीडियो आप पार्ट वन की वीडियो पिछली वीडियो में देख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक आप इसे देखिए। वीडियो आपने देखी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Once again thanks.